तुम्हारा टैटू किसने बनाया? अब तक आप लोगों ने पढ़ा, क्योंकि सुबह चार बजे से पहले तो आप रुकने से रहे। ये जो घंटे जिम में एक्सरसाइज करते हो उसको मुझ पर ही तो आजमाते हो। मन्नत अपने ख्यालों में ही थी कि तभी प्रेम वापस से बिना वार्निंग के मन्नत में समा जाता है। मन्नत की एक दर्द भरी चीख निकल जाती है, ए ए, और उसके उलट प्रेम के चेहरे पर स्माइल आ जाती है। और जैसा हर बार होता था, फोर फिफ्टीन पर जीरो प्रेम रुक जाता है और मन्नत को अपनी बाहों में लेकर सोने लगता है। अब आगे अगली सुबह सुबह सात बजे बजे प्रेम की आंखें खुल जाती है और तभी प्रेम की आंखों के सामने मन्नत का मासूम सा खूबसूरत चेहरा आ जाता है। मन्नत हमेशा की तरह किसी खरगोश के बच्चे की तरह प्रेम से चिपक कर सो रही थी। प्रेम मन्नत के मासूम से चेहरे को देखकर हल्का सा मुस्कुराता है और फिर अपना हाथ मन्नत के गाल पर रखकर मन्नत के गाल को अपने अंगूठे से सहलाते हुए धीरे से बोलता है, मेरी तुम्हारे महादेव से बस एक ही ख्वाहिश है कि जब भी मैं अपनी आंखें खोलूं तुम्हारा चेहरा मेरी आंखों के सामने ऐसे ही होना चाहिए। और तभी मन्नत थोड़ा सा कसमासाती है, जिससे मन्नत का ब्लैंकेट थोड़ा सा नीचे खिसक जाता है और मन्नत की ब्रेस्ट दिखाई देने लगते हैं। मन्नत के सीने पर प्रेम के ढेर सारे लव बाइट से और मन्नत की ब्रेस्ट तो पूरी लाल थी। मन्नत की ब्रेस्ट को देखकर प्रेम हल्का सा मुस्कुरा कर बोलता है, और तुम्हारे जिस्म पर मेरे प्यार की निशानियां हमेशा रहे। प्रेम वापस से ब्लैंकेट को सही करने लगता है और तभी प्रेम का ध्यान मन्नत के टैटू पर जाती है। प्रेम मुस्कुरा कर मन्नत के टैटू को अपने होठों से चूम लेता है और फिर हल्का शक करके छोड़ देता है, जिससे मन्नत मुंह बनाकर थोड़ा और कसमस आने लगती है। तभी प्रेम कुछ सोचते हुए मन्नत के टैटू को घूरने लगता है और प्रेम की आंखें भी सर्द हो जाती हैं। दूसरी तरफ विजय का कमरा। विजय शर्टलेस पेट के बल सो रहा था और दूसरी तरफ नैना ने पूरे कमरे में कपड़ों का भूचाल ला रखा था। नैना अभी अपनी शॉर्ट नाइटी में ही खड़ी थी और अलमारी में अपने एक एक कपड़े को निकाल कर बाहर फेंक रही थी। नैना अपने हर एक कपड़े को ध्यान से देखते हुए खुद पर लगाकर देख रही थी और खुद से ही बोल रही थी, मैं क्या पहनूं, मुझे तो कुछ समझ में ही नहीं आ रहा। इतने सारे कपड़े हैं मेरे पास, लेकिन पहनने के लायक कुछ भी नहीं। मेरे पास एक भी ढंग की इंडियन ड्रेस नहीं है। अब जीन्स टॉप पहनकर तो अपने सास ससुर के सामने नहीं जा सकती ना। क्या करूं, क्या करूं? एक काम करती हूँ, मॉल चली जाती हूँ और वहीं से खरीद कर ले आती है। नैना सोचती है और फिर खुद को ही चपत लगाकर बोलती है, तू पागल है नैना, अगर तू चली गई और तेरे आने से पहले वो लोग आ गए तो। फिर नैना रोता हुआ सा चेहरा बनाकर बोलती है, फिर वो मुझे ताना मरेगी कि मुझे सही से कपड़े पहने भी नहीं आते और मेरे पास कोई इंडियन कपड़े भी नहीं है, मैं क्या पहनूं, मेरा तो पहले एक्सप्रेशन ही खराब हो जाएगा। इतना बोलकर नैना जोर जोर से रोने लगती है। नैना के इस तरह रोने से विजय की आंखें झट से खुल जाती हैं और जैसे ही विजय आंखें खोलता है तो उसकी आंखों के सामने सब कुछ गुलाबी गुलाबी सा नजर आता है, क्योंकि विजय के सर पर भी एक गुलाबी कलर का नैना का टॉप पड़ा हुआ था। नींद से एकदम उठने पर विजय को पहले तो कुछ समझ में नहीं आता, लेकिन फिर धीरे धीरे विजय को सब समझ में आने लगता है। विजय अपने सर से उसे टॉप को हटाता है और चारों तरफ देखा है तो पूरे कमरे में जैसे अभी अभी कपड़ों का कोई भूचाल आया हुआ था। और फिर विजय की नज़र नैना पर जाती है जो सोफे पर बैठकर एक हाथ में टॉप को पकड़े और एक हाथ में जीन्स को पकड़े रो रही थी। विजय जल्दी से नैना के पास जाता है और नैना को पकड़कर बोलता है, क्या हुआ जान, तुम रो क्यों रही हो और यह पूरे कमरे में तुमने कपड़े क्यों फैला रखे हैं? नैना अपनी आंख में मोटे मोटे आंसू लिए अपना सर उठाकर विजय को देखते हैं और फिर से रोने लगती है। आ, जब तुम्हारी मम्मी आएगी तो मुझे बहुत डांटेगी। विजय नैना के आंसुओं को पूछकर उसे चुप कर आते हुए बोलता है, नहीं जान, माँ तुम्हें क्यों डांटेगी? नैना बच्चन की तरह रोते हुए बोलती है, डांटेगी और बोलेंगे कि मुझे तो कपड़े पहने ही नहीं आते, मेरे पास ढंग के कपड़े नहीं है, उनके सामने जीन्स टॉप पहन के थोड़ी ना जाऊंगी। नैना की इतनी क्यूट बातों पर विजय को बहुत हंसी आ रही थी, लेकिन विजय बहुत मुश्किल से अपनी हंसी को कंट्रोल कर रहा था। विजय अपनी हंसी को कंट्रोल करते हुए बोलता है, लेकिन जब मैं हॉस्पिटल में था तब तो तुम रोज इंडियन ड्रेस पहनकर हॉस्पिटल आती थी, तो माँ और पापा ने तुम्हें पहले भी इंडियन ड्रेस में देखा है, अब वो तुम्हें जीन्स टॉप में देख लेंगे, क्या प्रॉब्लम है? विजय की बातें सुनकर नैना एकदम से चुप करके अपनी आंखें छोटी छोटी करके विजय की तरफ देखकर बोलती है, आप पागल हो, हॉस्पिटल में तो वो मुझे एक डॉक्टर के नाते जानते थे, तब अगर मैं जीन्स टॉप पहन कर भी जाती तो कोई प्रॉब्लम नहीं थी, लेकिन अब मैं उनकी बहू हूँ, मैं जीन्स टॉप पहन कर जाऊंगी उनके सामने। विजय, लेकिन इन कपड़ों में प्रॉब्लम क्या है, ये भी तो कपड़े ही है।
और कपड़े तो कपड़े होते हैं। नैना हाँ, लेकिन इन कपड़ों को पहनकर अगर मैं उनके सामने जाऊंगी तो वो मेरे बारे में क्या सोचेंगे, मैं कैसे कैरेक्टर की लड़की हूँ, तुम तो जानते ही हो मेरे जन्म के बारे में, और अगर मैं ऐसे ही कपड़े पहनकर उनके सामने गई तो वो मेरे बारे में भी। नैना बोलते बोलते चुप हो जाती है। विजय नैना की बात को समझकर नैना का हाथ पकड़ता है और बहुत ही प्यार से नैना को समझाते हुए बोलता है, जान हमारे कपड़े हमारे जिस्म का लिबास है, हमारा कैरेक्टर सर्टिफिकेट नहीं, और इज्जत आंखों में होती है, कपड़ों में नहीं। मैं जानता हूँ तुम मेरे माँ पापा की इज्जत बिल्कुल वैसे ही करती हो जैसे तुम अपने प्रेम भैया और मन्नत भाभी की करती हो, तो तुम कुछ भी पहनो फर्क नहीं पड़ता। और रही बात तुम्हारे जन्म की, तो उसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं है। कमल का फूल कीचड़ में खिलता है, लेकिन सभी भगवानों को कमल का फूल सबसे ज़्यादा प्रिय है। हमारा जन्म मायने नहीं रखता, लेकिन हमने क्या अपनाया वो मायने रखता है। कीचड़ में रहकर अगर गंदगी को ही अपनाया तो क्या ही कर सकते हैं, लेकिन अगर हमने अपने मन के मेल को साफ रखा तो हम गंदगी में भी कीचड़ में खेले कमल के फूल की तरह है। और तुम तो मेरी जिंदगी की वो महक हो जिसने मेरी जिंदगी के जरे जरे को महकाया है। नैना को विजय की बात समझ में आ गई थी, लेकिन मैं फिर भी अपना मुंह बनाकर बोलती है, लेकिन फिर भी मुझे इंडियन ड्रेस ही पहनी है, मेरा मन है। नैना की बात सुनकर विजय अफसोस से अपना माथा पकड़ लेता है। नैना कुछ सोचकर खुश होकर एकदम से बोलता है, मन्नत भाभी हाँ, उनके पास तो बहुत सारी इंडियन ड्रेस है, बल्कि उनके पास तो सिर्फ इंडियन ड्रेस है, मैं उन्हीं से कोई ड्रेस ले लेती हूँ, मैंने ये पहले क्यों नहीं सोचा। इतना बोलकर नैना खुश होकर एकदम से जाने लगती है, तो विजय नैना का एकदम से हाथ पकड़ लेता है। नैना अपने हाथ को देखकर विजय की तरफ सवालिया नजरों से देखने लगती है। विजय सोफे से खड़ा होता है और क्लोजेट रूम में चला जाता है। नैना विजय का बाहर ही इंतजार करने लगती है। थोड़ी ही देर में विजय अपने हाथ में एक बैग लेकर आता है और उसे नैना को दे देता है। नैना एक नज़र विजय को देखते हैं और फिर उसके हाथ में पड़े बैग को देखी है और फिर सवालिया नज़रों से विजय को देखने लगती है। विजय आंखों के इशारे से ही नैना को बैग खोलने के लिए कहता है तो नैना बैग को खोलना लगती है और जैसे ही नैना बैग को खोलकर देखी है उसके चेहरे पर एक बहुत प्यारी स्माइल आ जाती है, क्योंकि उसे बैग में एक बहुत ही प्यारी पीच कलर की साड़ी थी, जिसे देखकर नैना बहुत खुश हो जाती है और बच्चों की तरह उछलने लगते हैं और फिर खुशी से विजय के गले लग जाती है। नैना खुश होकर विजय के सीने से लगे हुए ही बोलती है, Thank you, thank you, thank you so much, you are the best husband in the world. दूसरी तरफ प्रेम का कमरा। प्रेम मन्नत को उठाते हुए बोलता है, वाइफी वाइफी उठो वाइफी। मन्नत कसमस आते हुए मुंह बनाकर बोलती है, सोने दीजिए ना पतिदेव, रात भर तो परेशान करते हो, फिर सुबह में सोने भी नहीं देते। प्रेम थोड़ा सख्त आवाज में बोलता है, उठो वाइफी, पहले मेरे सवाल का जवाब दो। मन्नत फिर से नींद में मुंह बनाकर बोलती है, क्या आप अपने सवाल बाद में नहीं कर सकते, अभी मुझे सोना है। प्रेम सर्द आवाज में बोलता है, वाइफी अब तुम नहीं उठी तो मैं फिर से शुरू हो जाऊंगा और फिर मत कहना कि पतिदेव दर्द हो रहा है। प्रेम की बात सुनकर मन्नत छत से अपनी आंखें खोल देती है और तभी मन्नत का ध्यान प्रेम पर जाता है जो इस वक्त हल्के गुस्से में लग रहा था। मन्नत प्रेम को देखकर समझ जाती है कि शायद कोई ज़रूरी बात है, इसीलिए मन्नत धीरे से ब्लैंकेट को पढ़कर धीरे से बेड के सिरहाने अपनी कमर टिककर बैठ जाती है। तुमने टैटू कहाँ, कब और किस बनवाया था? प्रेम का सवाल मन्नत को बड़ा अजीब लगता है। मन्नत बेख्याली में एकदम से बोलता है, टैटू वो तो मैं काशी में बनवाया था। हमारे गांव में मनोहर काका है और उन्हीं की सबसे बड़ी दुकान है काशी में, लोग दूर दूर से उनके पास टैटू बनवाने आते हैं, मैं भी उन्हीं से बनवाया था। मन्नत की बात सुनते ही प्रेम के गुस्से का ज्वालामुखी फट जाता है। कुछ रिश्ते प्यार के। अब तक आप लोगों ने पढ़ा कि शायद कोई ज़रूरी बात है, इसीलिए मन्नत धीरे से ब्लैंकेट को पढ़कर धीरे से बैग के सिरहाने अपनी कमर टिककर बैठ जाती है। तुमने टैटू कहाँ, कब और किसे बनवाया था? प्रेम का सवाल मन्नत को बड़ा अजीब लगता है। मन्नत बेख्याली में एकदम से बोलता है, टैटू वो तो मैं काशी में बनवाया था। हमारे गांव में मनोहर काका है और उन्हीं की सबसे बड़ी दुकान है काशी में, लोग दूर दूर से उनके पास टैटू बनवाने आते हैं, मैं भी उन्हीं से बनवाया था। मन्नत की बात सुनते ही प्रेम के गुस्से का ज्वालामुखी फट जाता है। अब आगे प्रेम गुस्से में मन्नत की बाजू पकड़कर खींचता है, जिससे मन्नत प्रेम के सीने से जा लगती है, लेकिन प्रेम के इस तरह खींचने पर मन्नत को अपनी पूरी बॉडी में बहुत दर्द होता है, क्योंकि रात भर प्रेम में मन्नत को बहुत परेशान किया था और दर्द की वजह से मन्नत के मुंह से सिसकियां निकल जाती है। प्रेम मन्नत को दोनों बाजू से पकड़कर हुए गुस्से दांत पीसते हुए बोलता है, क्या ज़रूरत थी तुम्हें टैटू को यहाँ पर बनवाने की, और वो भी किसी आदमी से? पूरी दुनिया में तुम्हें कोई लेडीज टैटू वाली नहीं मिली। प्रेम की बातों में जलन साफ नजर आ रही थी और प्रेम को ऐसा बिहेव करता हुआ देखकर मन्नत को प्रेम पर बहुत प्यार आता है और मन्नत मुस्कुराने लगती है।
मन्नत को मुस्कुराता देखकर प्रेम को और गुस्सा आ जाता है। मुस्कुराना बंद करो, मैं कोई जोक नहीं सुन रहा हूँ तुम्हें, और हाँ, तुम्हारे पास दस मिनट है तैयार होकर नीचे आने के लिए। मुझे ये टैटू तुम्हारे जिस्म पर नहीं चाहिए, हम इसे अभी रिमूव करेंगे। प्रेम की बात सुनकर मन्नत की आंखें हैरानी से बड़ी हो जाती है और मन्नत जल्दी से बोलता है, नहीं नहीं, मैं ये टैटू नहीं हटाऊंगी। प्रेमा, मैं तुमसे पूछ नहीं रहा हूँ, बता रहा हूँ। मन्नतः पतिदेव मेरी बात तो सुनिए। प्रेमा, मुझे जो सुना था मैंने सुन लिया, अब तुम मेरी बात सुनो। तुम्हारा जिस्म मेरा है और मुझे तुम्हारे जिस्म पर किसी दूसरे मर्द की कोई निशानी नहीं चाहिए। तुम्हारे जिस्म पर छून मेरी होनी चाहिए, तुम्हारे जिस्म पर निशानी भी सिर्फ मेरी होनी चाहिए और तुम्हारे जिस्म से खुशबू भी सिर्फ मेरी ही आनी चाहिए, इसीलिए टैटू अभी रिमूव होगा। इतना बोलकर प्रेम जाने लगता है कि तभी मन्नत प्रेम का हाथ पकड़कर बोलता है, पतिदेव ने टैटू मनोहर काका की दुकान से बनवाया था, लेकिन मनोहर काका ने नहीं बनाया था बल्कि उनकी पत्नी मोहिनी काकी ने बनाया था। पतिदेव, काशी एक छोटा सा कस्बा है, वहाँ पर औरतें इतनी मॉडर्न नहीं है कि किसी दूसरे मर्द को अपने आप को छूने दे। हमारे गांव में औरतें अभी भी अपनी मर्यादा में रहती है और मैं भी उसी गांव की लड़की हूँ। आप सोच भी कैसे सकते हैं कि मैं ऐसी जगह पर टैटू किसी आदमी से बनवाऊंगी। मेरे जिस्म को छूने वाले आप पहले और आखिरी मर्द हैं। आपसे पहले ना तो मन्नत के जिस्म को किसी ने छुआ था और आपके बाद भी मन्नत के जिस्म को कोई नहीं छुएगा। मन्नत मन्नत का जिस्म, मन्नत की रूह सिर्फ आपकी है और हमेशा आपकी ही रहेगा। मन्नत की पूरी बात सुनकर प्रेम का गुस्सा ऐसे शांत होता है जैसे किसी ने जलते हुए चूल्हे में ठंडा पानी डाल दिया हो। मन्नत की बात सुनकर प्रेम मन्नत के पास आता है और मन्नत के चेहरे को अपने दोनों हाथों में लेकर प्यार से मन्नत का माथा चूम लेता है। लेकिन तभी मन्नत एक तंज भरे तान के साथ बोलता है, वैसे ऐसा क्यों होता है पतिदेव, हर आदमी को पत्नी तो बिल्कुल सती सावित्री सीता जैसी चाहिए, लेकिन खुद को कभी राम की तरह पवित्र नहीं रखते। अब आप खुद को ही देख लो। मन्नत की बात सीधा प्रेम के दिल में किसी तीर की तरह चुभती है। प्रेम मन्नत से दूर होते हुए बिना किसी भाव के बोलता है, जल्दी तैयार हो जाओ, आज विजय के मम्मी पापा आने वाले हैं। और इतना बोलकर प्रेम वॉशरूम में चला जाता है। मन्नत वापस से मुंह बनाकर बिस्तर पर लेट जाती है और कंबल को अपने चेहरे तक ढक लेती है। दोपहर का समय, सभी लोग विजय के माता पिता के आने का इंतजार कर रहे थे और थोड़ी ही देर में उनका इंतजार खत्म हो जाता है।
विजय दिल्ली एयरपोर्ट से खुद अपने माता पिता को रिसीव करने के लिए गया था और थोड़ी ही देर बाद विजय अपने माता पिता को लेकर मेनन गेट से अंदर आता है। और जैसे ही मन्नत की नज़र रेखा जी और रघुवीर जी पर जाती है, मन्नत खुश होकर भागकर उनके पास आती है। रेखा की खुशी से मन्नत को गले लगा लेती हैं। रेखा जी बहुत ही प्यार से मन्नत के सर पर हाथ रखकर बोलता है, कैसी हो मन्नत बेटा? मन्नत मुस्कुरा कर बोलती है, मैं ठीक हूँ काकी, आप कैसी हैं? मन्नत दोनों हाथ जोड़कर रघुवीर जी को भी प्रणाम करती है। रघुवीर जी मुस्कुरा कर मन्नत के सर पर हाथ रख देते हैं। फिर प्रेम भी आगे आता है और रेखा जी और रघुवीर जी दोनों के ही पैर छू लेता है। ये देखकर मन्नत को बहुत खुशी होती है। रेखा जी और रघुवीर जी दोनों प्रेम के सर पर हाथ रखकर आशीर्वाद देते हैं। और तभी रेखा जी की नज़र सबसे पीछे खड़ी नैना पर जाती है। नैना जो कुछ घबराई सी लग रही थी, नैना अपने दोनों हाथों की उंगलियों को आपस में उलझाकर खड़ी हुई थी। नैना को समझ नहीं आ रहा था कि कैसे उन लोगों के सामने जाए। नैना अंदर ही अंदर बहुत सारे सवालों से जूझ रही थी। नैना के मन में बहुत सारे सवाल थे, जैसे कि क्या वो उसे अपने बहू के रूप में अपनाएंगे, क्या वो इस शादी को मानते हैं, क्या वो नैना को पसंद करेंगे। और तभी रेखा जी मुस्कुरा कर नैना के पास आती है और उसके गाल पर हाथ रखकर बहुत ही प्यार से बोलती है, जब तुम्हें पहली बार देखा था तो तुम पहली बार में ही मुझे बहुत पसंद आई थी। दिल तो चाहता था कि तुम्हें अपने घर की बहू बनाऊं, अपने बेटे की दुल्हन बनाऊं, लेकिन उसे वक्त हालात सही नहीं थे। लेकिन मुझे नहीं पता था मेरा बेटा मेरी अनकही ख्वाहिश को भी पूरा कर देगा। इतना बोलकर नैना जी अपनी आंख से काजल निकाल कर नैना के कान के पीछे लगती हैं और फिर उसकी बलाएं लेते हुए माथा चूम लेती हैं। रेखा जी का प्यार भरा स्पर्श महसूस करके नैना अपनी आंखें बंद कर लेती है और तभी नैना की आंखों से आंसुओं की बूंद निकालकर उसके गाल पर आ जाती है। आंखों में नमी तो प्रेम के भी उतर आई थी, लेकिन प्रेम अपनी आंखों की नमी को छुपा लेता है। आखिर आए भी क्यों ना, जिस बहन को उसने अपनी बेटी की तरह पाला था, आज उसकी जिंदगी का इतना बड़ा दिन था। जितना नैना घबराई हुई थी उतना ही प्रेम भी नर्वस था। जो सवाल नैना के दिमाग में थे वो सवाल प्रेम के दिमाग में भी चल रहे थे। और अब रेखा जी के इतने प्यार से नैना को अपनाने पर उसका दिल शांत हो गया था। नैना पैर छूने के लिए नीचे झुकती है, लेकिन तभी रेखा जी नैना को रोक देती है और प्यार से नैना के गाल पर हाथ रखकर बोलती हैं, तुम हमारी बहू बाद में, पहले बेटी हूँ और बेटियों पर नहीं छूती। और फिर रेखा जी पीछे मुड़कर रघुवीर जी को देखते हुए बोलते हैं, क्यों सही कहा ना मैंने? रघुवीर जी भी मुस्कुराकर नैना के पास आते हैं और प्यार से नैना के सर पर हाथ रखकर बोलते हैं, बिल्कुल हमारे घर की बेटियों पर नहीं छूती क्योंकि उनकी जगह दिल में होती है। विजय देखा है कि माहौल काफ़ी इमोशनल हो रहा है तो विजय माहौल को हल्का करने के लिए बोलता है, नैना कैसी बहू हो तुम, तुम्हारे सास ससुर पहली बार तुमसे मिलने आए हैं और तुमने उन्हें बैठाया भी नहीं, पानी भी नहीं पूछा, चाय नाश्ता तो बहुत दूर की बात है। और तभी नैना मुस्कुरा कर दोनों को बैठने के लिए बोलता है और तभी वहां पर सर्वेट पानी लेकर आ जाता है और फिर सभी लोग बैठकर बातें करने लगते हैं। दोपहर का समय था तो एक सर्वेट आकर बोलता है, माम लंच रेडी है। और फिर सभी लोग मिलकर लंच करते हैं। लंच करते समय रघुवीर जी प्रेम को देखते हैं और थोड़ा गंभीर स्वर में बोलते हैं, हम जानते हैं मिस्टर सिंघानिया। प्रेम थोड़ा नर्म स्वर में बोलता है, प्रेमा आप मुझे प्रेम का कर बुलाएंगी तो मुझे ज़्यादा अच्छा लगेगा। रघुवीर जी एक पल के लिए रुकते हैं और फिर प्रेम को देखते हैं और फिर विजय को देखते हैं। विजय मुस्कुराकर अपनी गर्दन हाँ में दिला देता है। रघुवीर जी को उम्मीद नहीं थी कि प्रेम उनके साथ इतना जेंटल रहेगा क्योंकि प्रेम की बदतमीजियां हमेशा चर्चा में रहती थी। प्रेम लोगों से बहुत कम ही तमीज में बात किया करता था। रघुवीर जी फिर से बोलते हैं, हम जानते हैं कि नैना और विजय की शादी हो चुकी है, लेकिन उन्होंने शादी कोर्ट में की है, समाज के सामने नहीं। सभी लोग शांत होकर उनकी बातें सुन रहे थे। तो हम चाहते हैं कि दोनों बच्चों की शादी पूरे समाज के सामने धूमधाम से की जाए। फिर विजय की मां के और हमारे भी कुछ सपने थे। हमारे बेटे को लेकर हम अपने अरमान भी पूरा कर लेंगे और समाज के सामने उनकी शादी भी हो जाएगी, तो क्या कहते हो प्रेम बेटा, तुम्हें कोई ऐतराज तो नहीं अगर हम अपने बेटे की बारात तुम्हारे चौखट पर लेकर आए? प्रेम एक नज़र नैना को देखा है जो सर झुकाए बैठी थी और एक नज़र मन्नत को देखा है। मन्नत मुस्कुराकर पलके झटका देती है। फिर प्रेम रघुवीर जी की तरफ देखकर बहुत ही आदर और सम्मान के साथ बोलता है, मेरे लिए तो खुशी की बात है कि मेरी बहन की बारात मेरी चौखट पर आएगी।
एक भाई के लिए इससे ज़्यादा खुशी की और क्या बात हो सकती है। मुझे कोई ऐतराज नहीं है। पूरा दिल्ली देखेगा। प्रेम सिंघानिया अपनी बहन की शादी कितनी धूमधाम से करता है और यहाँ तो डबल सेलिब्रेशन है। एक तरफ मेरी बहन की शादी है और दूसरी तरफ मेरे यार की शादी है। आप बारात लेकर आए। प्रेम सिंघानिया धूमधाम से अपनी बहन की बारात का स्वागत करेगा। जब एक सौ अड़तीस शादी की बात अब तक आप लोगों ने पढ़ा। फिर प्रेम रघुवीर जी की तरफ देखकर बहुत ही आदर और सम्मान के साथ बोलता है, मेरे लिए तो खुशी की बात है कि मेरी बहन की बारात मेरी चौखट पर आएगी। एक भाई के लिए इससे ज़्यादा खुशी की और क्या बात हो सकती है। मुझे कोई ऐतराज नहीं है। पूरा दिल्ली देखेगा। प्रेम सिंघानिया अपनी बहन की शादी कितनी धूमधाम से करता है और यहाँ तो डबल सेलिब्रेशन है। एक तरफ मेरी बहन की शादी है और दूसरी तरफ मेरे यार की शादी है। आप बारात लेकर आए। प्रेम सिंघानिया धूमधाम से अपनी बहन की बारात का स्वागत करेगा। अब आगे तभी रेखा की खुशी के साथ बोलती है, बहुत बढ़िया, बहुत खुशी की बात है। मैं आज ही अपने पंडित जी से बात करती हूँ, शादी का मुहूर्त निकलवाती हूँ। सभी लोग बहुत खुश हो जाते हैं। मन्नत नैना को साइड से हग कर लेती है। लंच के बाद मन्नत रघुवीर जी और रेखा जी को एक कमरे की तरफ ले जाती है और उन्हें उसे कमरे में आराम से रहने के लिए बोल देती है। और ऐसे ही शाम होती है। सभी लोग डिनर कर रहे थे, तभी रेखा जी उन सबको बताती हैं, मैंने अपने पंडित जी से बात कर ली है। उन्होंने अगले महीने की चौदह तारीख बताई है शादी के लिए, और उसके अलावा फिर एक साल बाद का मुहूर्त है और उससे पहले कोई मुहूर्त नहीं है। तो हम चाहते हैं कि अगली महीने की चौदह तारीख में ही हम दोनों बच्चों की शादी कर दे। तो तुम बताओ प्रेम बेटा, तुम्हें कोई ऐतराज तो नहीं? प्रेम मुस्कुरा कर बोलता है, मुझे कोई ऐतराज नहीं है। अगर मुहूर्त अगले महीने की चौदह तारीख का है तो हम चौदह तारीख में ही शादी करेंगे। फिर रेखा जी विजय और नैना से पूछती हैं, तुम बताओ विजय बेटा, तुम्हें कोई प्रॉब्लम तो नहीं है अगले महीने की शादी पर? और नैना तुम भी बताओ बेटा, तुम्हें कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? विजय नैना को देखते हुए बोलता है, नहीं माँ, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। नैना भी बस शर्मा सर अपनी गर्दन ना में हिला देती है। फिर रघुवीर जी बोलते हैं, तो फिर ठीक है, अगले महीने की चौदह तारीख तय रही दोनों बच्चों की शादी के लिए। आज से पूरा एक महीना है हमारे पास शादी की तैयारी के लिए, तो कल से ही शादी की तैयारी शुरू कर देते हैं।
हम कल ही काशी वापस लौट जाएंगे और विजय तुम जल्द से जल्द अपना काम खत्म करके काशी वापस आ जाना, क्योंकि तुम्हारी शादी की सभी रस्में हमारी काशी की पुश्तैनी हवेली में ही की जाएगी। तुम तो जानते ही हो हमारे घर की सभी शादियां इस हवेली में की जाती हैं। वो हमारी पुश्तैनी हवेली है, वहाँ पर हमारे पूर्वजों का आशीर्वाद है। विजय, ठीक है पापा, जैसे ही मेरा काम खत्म होता है मैं काशी वापस आ जाऊंगा। और फिर सभी लोग डिनर खत्म करके अपने अपने कमरे में चले जाते हैं। मन्नत और नैना दोनों ही किचन का काम करके थोड़ी देर बाद में जब अपने कमरे में जाती है तो एक अलग ही नज़र उन्हें देखने के लिए मिलता है। प्रेम का कमरा, बैग की साइड में एक बड़ा सा बॉक्स रखा हुआ था और बैग पर बहुत सारा सामान प्रेम ने रखा हुआ था और हर एक चीज़ को प्रेम छूकर देख रहा था। मन्नत काफ़ी देर से दरवाजे पर खड़े होकर प्रेम को देख रही थी। कभी प्रेम किसी सामान को देखकर इमोशनल हो रहा था तो कभी किसी सामान को देखकर प्रेम के चेहरे पर स्माइल आ जाती थी। बिस्तर पर छोटे बच्चों का सामान रखा हुआ था और मन्नत समझ रही थी कि कहीं ना कहीं ये सारा सामान नैना का है और आज नैना की शादी की बात सुनकर प्रेम एक पिता की तरह बहुत इमोशनल हो गया है और अपने बच्चों की तरह अपनी सारी यादों को फिर से महसूस कर रहा है। और तभी प्रेम का ध्यान दरवाजे पर खड़ी मन्नत पर जाता है। प्रेम मुस्कुरा कर मन्नत का हाथ पकड़कर खींचा है और उसे अपने सीने से लगा लेता है। कुछ देर ऐसे ही सीने से लगाने के बाद प्रेम मन्नत को बिस्तर के पास लेकर जाता है और उसे बैठे हुए उसके पैरों के पास नीचे जमीन पर बैठ जाता है और अपना सर मन्नत की गोद में रख लेता है। मन्नत भी मुस्कुरा कर प्रेम के सर पर हाथ रखती है और फिर उसके बालों को सहलाने लगती है। मन्नत एक नज़र बिस्तर पर पहले सारे सामान को देखते हैं और फिर मुस्कुरा कर प्रेम से बोलती है, क्या ये सारा सामान नैना का है? प्रेम मन्नत की गोद में सर रखकर ही बोलता है, हाँ, ये सारा सामान नैना का है और ये सारा सामान मेरे लिए बहुत ही प्यारी यादें हैं। प्रेम अपना सर मन्नत की गोद से हटकर खड़ा होता है और मन्नत का भी हाथ पकड़कर खड़ा करता है और बैग की एक साइड में लाते हुए बोलता है, पता है वाइफी, ये जितना भी सामान है नैना का फर्स्ट टाइम का सामान है। प्रेम हॉस्पिटल के एक न्यूबॉर्न बेबी के कपड़े को उठाकर बोलता है, ये वो कपड़ा है जब नैना ने जन्म लिया था और नर्स ने उसे पहली बार कोई कपड़ा पहनाया था।
और ये वो फ्रॉक है जब अस्पताल के फ्रॉक के बाद नैना को मैंने खरीद कर पहनी थी। ये उसका पहला खिलौना, ये उसके पहले बर्थडे की ड्रेस, ये उसका पहला अस्सी हुड बैग। और ऐसे ही प्रेम बहुत सारा सामान नैना का मन्नत को दिखाता है और नैना भी बहुत ही ध्यान और प्यार से सारे सामान को देख रही थी। मन्नत ये तो जानती थी कि प्रेम नैना को बहुत प्यार करता है अपने बच्चों की तरह, लेकिन मन्नत को ये नहीं पता था कि प्रेम की जान नैना में बसी है। प्रेम अपनी जान से ज़्यादा प्यार करता है नैना को। एक पिता एक भाई दोनों बनाकर उसने अपनी बहन को पाला था और आज ये सारा सम्मान इस बात का गवाह था कि एक भाई ने पिता बनाकर अपनी बहन की परवरिश की थी। दूसरी तरफ विजय का कमरा। कमरे में सिर्फ नाइट बल्ब की येलो रोशनी थी, बाकी कमरे की सारी लाइट्स बंद थी। नैना दरवाजे पर खड़े होकर कमरे के चारों तरफ विजय को देख रही थी, लेकिन अंधेरे में विजय कहीं दिखाई ही नहीं दे रहा था। तभी कोई नैना का हाथ पकड़कर खींचता है और दरवाज़ा बंद करके नैना को दरवाजे से सट देता है। नैना जब ध्यान से देखती है तो सामने विजय था और विजय ने नैना के दोनों तरफ हाथ रख रखे थे और विजय शर्टलेस था। विजय के bicep, six pack up, muscular chest सब दिखाई दे रही थी। ओवरऑल विजय बहुत हॉट लग रहा था। नैना विजय को देखकर अपना सलाइवा घटकते हुए बोलती है, ये आप कमरे की लाइट बंद करके नंगे पुंगे होकर क्यों घूम रहे हो? विजय अपने होठों को नैना की गर्दन पर फेरते हुए बहुत ही मदहोशी में बोलता है, क्योंकि आज रात मुझे अपनी बीवी के साथ गुजारनी है। आज की पूरी रात मैं अपनी बीवी को सोने नहीं दूंगा। तभी नैना को एक शरारत सूझती है और नैना शरारती लहजे में विजय को बोलता, लेकिन मैं सोच रही थी कि हमें ना खुद पर कंट्रोल करना चाहिए। जब तक हमारी शादी नहीं हो जाती तब तक हमें एक दूसरे से दूर रहना चाहिए, बल्कि मैं तो कह रही थी कि क्यों ना हम अलग अलग कमरे में शिफ्ट हो जाएं। है। नैना की बात सुनकर विजय नैना की कमर में हाथ डालता है और एक झटके से उसे खुद से चिपक लेता है और फिर दूसरे हाथ से नैना के बालों को मुट्ठी में पकड़कर बहुत ही सर्द आवाज में बोलता है, मुझसे दूर जाने का ख्याल भी अपने दिमाग में मत लाना, और रही बात तुम्हारे करीब आने की तो ये सिर्फ एक फॉर्मेलिटी है जो निभाई जा रही है, वरना तुमसे तो शादी में पहले ही कर चुका हूँ, तो अपने इस दिमाग पर ज़्यादा जोर देने की ज़रूरत नहीं है, समझी? नैना समझने के लहजे में बोलती है, आप गलत समझ रहे हैं, आप मेरी बात सुनिए। विजय इरिटेट होकर नैना के होठों पर अपने होंठ रख देता है और पूरे पैशन के साथ नैना के होठों को चूमने लगता है और फिर नैना को घुमाकर पीछे धकेलते हुए बिस्तर तक ले जाता है।
और फिर दोनों ही एक साथ बिस्तर पर गिर जाते हैं, लेकिन विजय फिर भी अपने होंठ नैना के होठों से एक पल के लिए भी अलग नहीं करता। और बिस्तर पर गिरने के बाद तो विजय और भी डिपली नैना को किस करने लगता है। विजय नैना के मुंह में अपनी जीभ को डालकर उसके पूरे मुंह जैका ले रहा था। विजय का एक हाथ नैना की साड़ी में से झांकती हुई उसके पेट को सहला रहा था। नैना के दोनों हाथ विजय के कंधे पर थे। विजय की किस नैना को बहक रही थी और नैना भी विजय को पूरे पैशन के साथ किस करने लगती है। जब एक सौ उनतीस नैना और विजय का रोमांस और सगाई की तैयारी अब तक आप लोगों ने पढ़ा, लेकिन विजय फिर भी अपने होंठ नैना के होठों से एक पल के लिए भी अलग नहीं करता और बिस्तर पर गिरने के बाद तो विजय और भी डिपली नैना को किस करने लगता है। विजय नैना के मुंह में अपनी जीभ को डालकर उसके पूरे मुंह जैका ले रहा था। विजय का एक हाथ नैना की साड़ी में से झांकती हुई उसके पेट को सहला रहा था। नैना के दोनों हाथ विजय के कंधे पर थे। विजय की किस नैना को बहक रही थी और नैना भी विजय को पूरे पैशन के साथ किस करने लगती है। अब आगे और अब नैना की सांस भारी होने लगती है। नैना अपनी सांस लेने के लिए झटपट आने लगती है, लेकिन विजय नैना को तो जैसे छोड़ने के लिए तैयार ही नहीं था। नैना विजय के कंधे पर हाथ रखती है और खुद से दूर करने लगती है। विजय को भी महसूस होता है कि नैना सही से सांस नहीं ले पा रही है, इसीलिए विजय ना चाहते हुए भी नैना को छोड़ देता है। विजय के छोड़ते ही नैना गहरी गहरी सांस लेकर खुद को नॉर्मल करने में लग जाती है और जैसे ही नैना कुछ बोलने को होती है उससे पहले ही नैना को महसूस होता है कि विजय ने उसकी साड़ी का पल्लू उसके सीने से हटा दिया है। विजय नैना की ब्लाउज की डोरी खोल देता है और उसके कंधे से ब्लाउज को नीचे सरकार नैना की गर्दन और कंधे को बेतहाशा चूमने लगता है। और अब नैना के जिस्म में सिरहन सी दौड़ रही थी, एक अजीब सी बेचैनी उसके जिस्म हो रही थी और दूसरी तरफ विजय पूरे शिद्दत से नैना पर अपना प्यार लुटा रहा था। और अब विजय ने नैना की पूरी साड़ी को उतार दिया था। नैना की साड़ी फर्श पर पड़ी थी। विजय के होंठ नैना की क्लीवेज को चूम रहे थे और विजय का हाथ नैना की थाई को सहला रहा था। नैना के माथे पर पसीने की बूंदें उभर आई थी और नैना का हाथ विजय के बालों को सहला रहा था और दूसरा हाथ नैना का विजय के कंधे पर अपने नाखून गड़ रहा था। और अब विजय खुद पर से कंट्रोल खोते हुए वाइल्ड हो रहा था। विजय नैना की क्लीवेज को चूमते हुए नैना की ब्रेस्ट को अपने मुंह में ले लेता है और दूसरे हाथ से नैना की दूसरी ब्रेस्ट को मसलने लगता है। और अब नैना की सिसकियां कमरे के माहौल को गर्म कर रही थी।
और कुछ ही देर में नैना और विजय दोनों के कपड़े जमीन पर फैले हुए थे और विजय नैना के होठों को अपने मुंह में लेकर बेतहाशा चूम रहा था। और नैना को चूमते हुए ही विजय झटके से नैना में शामिल होता है। नैना की दर्द भरी चीख उसके गले में ही दबकर रह जाती है। नैना की आंखों से आंसू की बूंद लुढ़क कर तकिए पर गिरती है और नैना के हाथ ब्लैंकेट में मुट्ठी बनाकर धंस जाते हैं। नैना का सेकंड टाइम था और इस तरह से विजय का बिना वार्निंग के इंटर होना नैना को बहुत दर्द पहुंच रहा था। धीरे धीरे रात ढल रही थी और ढलती रात के साथ विजय की शिद्दत बढ़ती जा रही थी और ऐसे ही पूरी रात विजय अपनी शिद्दत नैना पर लुटाता रहता है और नैना भी विजय की आगोश में सिसकियां ले रही थी। धीरे धीरे वक्त भी गुजर रहा था और शादी का समय नजदीक आता जा रहा था। समय का पंछी पंख लगाकर कब उड़ गया किसी को पता ही नहीं चला। और अब शादी में सिर्फ एक हफ्ता बचा था और आज से शादी के सभी फंक्शन शुरू होने वाले थे। विजय भी दो दिन पहले ही काशी के लिए दिल्ली से चला गया था। विजय नैना को छोड़कर जाना तो नहीं चाहता था, लेकिन रघुवीर जी और रेखा जी के बार बार दबाव देने पर विजय को ना चाहते हुए भी काशी वापस लौटना पड़ा था। विजय जाने से पहले नैना से भी थोड़ा नाराज हो गया था, क्योंकि नैना ने भी विजय को काशी जाने के लिए बोला था और नैना से विजय को उम्मीद नहीं थी कि वो भी उसे खुद से दूर जाने के लिए बोलेगी, इसीलिए विजय नैना से भी थोड़ा नाराज था। हर रात की तरह प्रेम ने कल रात भी मन्नत को बहुत परेशान किया था। लगभग रात के दो बजे प्रेम ने मन्नत को छोड़ा था। प्रेम की शिद्दत भी दिन पर दिन मन्नत के लिए बढ़ती जा रही थी और प्रेम की यही शिद्दत मन्नत के लिए परेशानी बनती जा रही थी। आज सुबह मन्नत का बिल्कुल भी बिस्तर से उठने का मन नहीं था, लेकिन फंक्शन भी आज से ही शुरू होने वाले थे, इसीलिए मन्नत को ना चाहते हुए भी बिस्तर से उठाना था। लेकिन मन्नत अभी भी बिस्तर पर अपनी आंखें बंद कर हुए लेती थी। मन्नत मुश्किल से अपने आप को जागते हुए अपने पेट को सहलाने लगती है और फिर खुद से ही बोलती है, सच में जंगली भेड़िए हैं भेड़िए, रात होती नहीं है कि मुझे अपना शिकार समझकर मुझ पर टूट पड़ते हैं, और अगर कुछ बोले मन करे तो उनकी जिद। फिर मन्नत प्रेम की तरह आवाज निकाल कर बोलता है, मुझे चाहिए तो चाहिए, तुम मुझे मना नहीं कर सकती, वाइफी ना ही मुझे रोक सकती हो। फिर मन्नत ऊपर देखते हुए रुआसी आवाज में बोलती है, हे महादेव, मुझ जैसी प्यारी मासूम सी लड़की को ही आपको ऐसा जल्लाद खूंखार भेड़िया जैसा पति देना था। फिर उसके बाद मन्नत चादर को अपने सीने से लपेटकर खड़ी होती है और वॉशरूम में चली जाती है। थोड़ी देर बाद आज नैना और विजय की सगाई थी और मन्नत गार्डन एरिया को चेक कर रही थी क्योंकि सगाई के सभी फंक्शन मन्नत विला के गार्डन में होने वाले थे। हालांकि मन्नत को कोई भी काम नहीं करना पड़ रहा था क्योंकि प्रेम ने नैना की शादी के लिए दिल्ली के बेस्ट और पॉपुलर वेडिंग प्लानर को हायर किया था और सभी काम वही कर रहे थे, लेकिन फिर भी शादी के हजार काम होते हैं और बहुत से कम ऐसे थे जो मन्नत को खुद ही करने पड़ते थे। मन्नतपुर गार्डन को अच्छे से देख रही थी। पूरे गार्डन को बहुत ही खूबसूरती से सजाया गया था और पूरे मन्नत विल को भी दुल्हन की तरह सजा दिया गया था। चारों तरफ रौनक ही रौनक थी। मन्नत मुस्कुरा कर चारों तरफ देख रही थी कि तभी मन्नत को चक्कर आ जाता है और मन्नत का सर एकदम से घूम जाता है। मन्नत खुद को संभालते हुए गार्डन में रखे ब्रांच पर जाकर बैठ जाती है। जब थोड़ी देर बाद मन्नत खुद को थोड़ा नॉर्मल सा महसूस करती है तो मन्नत खुद से ही बोलती है, ये अचानक से मुझे चक्कर सा क्यों आ गया था। लेकिन मन्नत सभी बातों को इग्नोर करते हुए फिर से काम में लग जाती है। जब एक सौ चालीस सगाई और प्रेम का डांस, मन्नत हैरान। अब तक आप लोगों ने पढ़ा। दुल्हन की तरह सजा दिया गया था, चारों तरफ रौनक ही रौनक थी। मन्नत मुस्कुरा कर चारों तरफ देख रही थी कि तभी मन्नत को चक्कर आ जाता है और मन्नत का सर एकदम से घूम जाता है। मन्नत खुद को संभालते हुए गार्डन में रखे ब्रांच पर जाकर बैठ जाती है। जब थोड़ी देर बाद मन्नत खुद को थोड़ा नॉर्मल सा महसूस करती है तो मन्नत खुद से ही बोलती है, ये अचानक से मुझे चक्कर सा क्यों आ गया था। लेकिन मन्नत सभी बातों को इग्नोर करते हुए फिर से काम में लग जाती है। अब आगे शाम के समय सभी मेहमानों का आना शुरू हो गया था। नैना की सगाई थी और पूरे शहर में ये खबर आज की तरह फैली हुई थी कि प्रेम सिंघानिया की बहन की आज सगाई है। इसीलिए पूरा मीडिया मन्नत विला पहुंच गया था, लेकिन उन्हें अंदर जाने की परमिशन नहीं थी। शहर का हर बड़े से बड़ा बिजनेसमैन आज शाम मन्नत विला में इनवाइटेड था और बहुत सारे लोग प्रेम से मिलने की वजह से इस सगाई में शामिल हुए थे। शहर के सारे बड़े से बड़े बिजनेसमैन, इनफैक्ट देश के सभी बड़े से बड़े बिजनेसमैन नैना की सगाई में आए हुए थे। प्रेम और मन्नत दोनों ही मिलकर गेस्ट का welcome कर रहे थे और तभी विजय भी अपने परिवार के साथ मन्नत विला पहुंच जाता है। प्रेम और विजय एक दूसरे के गले मिलते हैं। प्रेम बहुत ही आदर और सम्मान के साथ रेखा जी और रघुवीर जी के पैर छूता है और फिर हाथ जोड़कर उनका स्वागत करता है।
प्रेम ने पर्पल एंड ब्लैक कॉम्बिनेशन का श्री पीस सूट पहना हुआ था। बालों को बहुत ही अच्छे तरीके से जल से सेट किया गया था। एक हाथ में बहुत ही एक्सपेंसिव घड़ी, दूसरे हाथ में प्रेम का एक्सपेंसिव ब्रेसलेट, सीने पर एक बहुत ही प्यारी डायमंड की ब्रोक लगी हुई थी और प्रेम की मस्कुलर बॉडी उसे श्री पीस सूट में उभर कर दिखाई दे रही थी और प्रेम बहुत ही ज़्यादा हॉट एंड हैंडसम लग रहा था। सभी लड़कियों का ध्यान रह रहकर प्रेम पर ही जा रहा था। इनफैक्ट पार्टी में आए लड़कियों से लेकर औरतें और औरतों से लेकर आंटियों तक का ध्यान प्रेम के अट्रैक्टिव बॉडी पर था। तो दूसरी तरफ हमारी मन्नत भी काम कर नहीं था रही थी। मन्नत ने भी ब्लैक और पर्पल कॉम्बिनेशन का गाउन पहना हुआ था और आज तो मन्नत को मेकअप आर्टिस्ट ने तैयार किया था और मन्नत बला की खूबसूरत लग रही थी। हर उम्र का लड़का, आदमी या फिर अंकल मन्नत को ही घूर घूर कर देख रहा था। मन्नत बहुत ही खूबसूरत लग रही थी। मन्नत की खूबसूरती औरतों की नज़रों में खटक रही थी, लेकिन आदमियों की नज़रों में तो जैसे ठंडक का काम कर रही थी। लेकिन विजय की नज़रें तो बेसब्री से नैना का इंतजार कर रही थी और जब विजय से और इंतजार नहीं होता तो विजय अपना फ़ोन निकलता है और नैना को मैसेज कर देता है। दूसरी तरफ नैना के मोबाइल की नोटिफिकेशन बजती है, लेकिन नैना उसे वक्त तैयार हो रही थी, इसीलिए फ़ोन पर नोटिफिकेशन तो नैना को पता चलती है, लेकिन नैना अपना फ़ोन चेक नहीं करती और आराम से मेकअप आर्टिस्ट को उसका काम करने देती है, क्योंकि आज नैना के लिए बहुत बड़ा दिन था और नैना अपने दिन को स्पॉइल नहीं करना चाहती। नैना चाहती थी कि आज नैना बहुत खूबसूरत लगे और सभी का ध्यान नैना की तरह जाए, इसीलिए नैना खुद को अच्छे से तैयार करती है। दूसरी तरफ विजय बेसब्री से नैना के रिप्लाई का इंतजार कर रहा था, लेकिन काफ़ी देर तक रिप्लाई ना आने पर विजय गुस्सा होने लगता है तो विजय नैना को कॉल करता है, लेकिन नैना कॉल भी पिकअप नहीं करती और अब विजय से और इंतजार नहीं होता, इसीलिए विजय विला के अंदर जाने के लिए होता ही है कि तभी सामने से उसे नैना आते हुए दिखाई देती है और तभी पार्टी होस्ट की आवाज़ सभी के कानों में सुनाई देती है। लेडीज़ एंड जेंटलमैन, आप सभी का इस ग्रैंड नैना वेड विजय की एंगेजमेंट पार्टी में स्वागत है। और अब हम सगाई की रस्म को करने के लिए दूल्हे राजा को स्टेज पर बुलाना चाहेंगे, तो प्लीज़ मिस्टर मेहता आप स्टेज पर आ जाए। होस्ट की बात सुनकर विजय स्टेज पर पहुंच जाता है। मन्नत भी नैना को लेकर स्टेज के पास पहुंच जाती है और तभी विजय नैना की तरफ अपना हाथ बढ़ा देता है।
नैना भी मुस्कुराकर अपना हाथ विजय के हाथों में दे देती है और विजय बहुत ही ध्यान से नैना को स्टेज पर लेकर आता है। नैना ने क्रीम कलर का गाउन पहना हुआ था और मेकअप आर्टिस्ट द्वारा हल्के मेकअप के साथ नैना गजब की लग रही थी। नैना आज अपनी खूबसूरती से कहर ढा रही थी। पार्टी में आए सभी लोग अब तय नहीं कर पा रहे थे कि मन्नत ज़्यादा खूबसूरत लग रही है या फिर नैना, क्योंकि दोनों ही अपनी खूबसूरती से कहर ढा रही थी और दोनों की खूबसूरती से नज़र हटाना लोगों के लिए मुश्किल हो रहा था। नैना के साथ प्रेम और मन्नत खड़े थे और विजय के साथ रघुवीर जी और रेखा जी खड़े थे। मन्नत नैना को एक बहुत ही प्यारी डायमंड की रिंग देती है और दूसरी तरफ रेखा जी भी विजय को एक बहुत ही खूबसूरत डायमंड की रिंग देती है। दोनों ही एक दूसरे को रिंग पहनते हैं और फिर तभी पूरी पार्टी में तालियां का शोर गूंज जाता है। मन्नत पार्टी में आए लोगों के साथ मिलकर उनसे बातें कर रही थी कि तभी लाइट ऑफ हो जाती है और एक स्पॉट लाइट मन्नत के ऊपर पड़ती है। अपने ऊपर स्पॉट लाइट बढ़ता हुआ देखकर मन्नत चारों तरफ देखने लगती है और तभी मन्नत के कान में म्यूजिक सुनाई देता है और जब मन्नत सामने देखती है तो एक बहुत ही बड़े स्टेज पर प्रेम अपने हाथ में गिटार लिए खड़ा था और फिर उसके बाद प्रेम के साथ स्टेज पर और भी कुछ डांसर आ जाते हैं और प्रेम मन्नत को देखते हुए डांस करने लगता है, जो मन्नत ने बिल्कुल भी एक्सपेक्ट नहीं किया था। प्रेम बहुत ही कमाल का डांस कर रहा था। सभी लड़कियां जोर जोर से होर्डिंग करने लगते हैं। कुछ रूप उसका महका कुछ मैं भी बहका बहका मस्ती में दिल ये गाने लगा और मन्नत तो आंखें फाड़े बस प्रेम को ही देख रही थी। मन्नत के चेहरे पर हैरानी के और खुशी के मिले जुले भाव थे। प्रेम को डांस करता हुआ देखकर मन्नत के चेहरे पर एक बड़ी सी स्माइल आ जाती है। उस पे मेरी नज़र है, वो मुझसे बेखबर है, मुझे प्यार उस पे आने लगा, हाय कुछ रूप उसका। प्रेम स्टेज से नीचे उतरकर मन्नत के पास जाता है और मन्नत का हाथ पकड़कर उसे स्टेज पर ले आता है। प्रेम मन्नत की कमर में हाथ डालकर उसे खुद से चिपक लेता है, दूसरे हाथ को पकड़कर मन्नत के साथ डांस करने लगता है। मन्नत का एक हाथ उसके कंधे पर था और दूसरा हाथ प्रेम ने पकड़ रखा था। पहले ना थी इतनी बेकरार जिंदगी, ना जाने क्यों ऐसा लगता है कभी कभी तन्हाई रास नहीं, वो मेरे पास नहीं, उसका एहसास मेरे दिल में जागने लगा। पूछो ना हाल है क्या झूमे दिल आज मेरा, कहीं मेरा होश खो न जाए कुछ रूप उसका। प्रेम बिल्कुल चिपक कर मन्नत से डांस कर रहा था और सबके सामने इस तरह से प्रेम का मन्नत की कमर में हाथ डालना मन्नत को बहुत ही ज़्यादा अनकंफर्टेबल फील कर रहा था। लेकिन प्रेम किसी की परवाह न करते हुए मन्नत को खुद से चिपक कर सालसा डांस कर रहा था।
उसकी नज़र कुछ तो काम ऐसा कर गई, ना जाने कब मेरे दिल में वो उतर गई, अब तक अनजान था मैं जाना है आज ये दिल के अरमान उसे पाने को मचल गए। दिल ने उसे जान लिया, मैंने पहचान लिया, कोई उसे आज ये बताए कुछ रूप उसका। प्रेम मन्नत को हवा में उठाते हुए गोल गोल घूमने लगता है और फिर धीरे से मन्नत को नीचे लाकर सबके सामने बहुत ही प्यार से मन्नत के गाल पर किस कर लेता है। मन्नत की गाल शर्म से लाल हो जाते हैं और पलकें भी शर्म से झुक जाती हैं। कुछ रूप उसका महका कुछ मैं भी बहका बहका मस्ती में दिल ये गाने लगा। उस पे मेरी नज़र है, वो मुझसे बेखबर है, मुझे प्यार उस पे आने लगा, हाय कुछ रूप उसका। कुछ रूप उसका महका कुछ मैं भी बहका बहका मस्ती में दिल ये गाने लगा। और फिर प्रेम लास्ट में मन्नत का हाथ पकड़कर उसे गोल गोल घूमता है और फिर दूसरे हाथ से मन्नत की कमर को पकड़ लेता है। मन्नत थोड़ा सा पीछे की तरफ झुक जाती है और इसी के साथ एक खूबसूरत पोज के साथ मन्नत और प्रेम का डांस खत्म होता है। और एक बहुत ही खूबसूरत परफॉर्मेंस के साथ मन्नत और प्रेम का डांस खत्म होता है। सभी लोग जोर जोर से तालियां बजा रहे थे और हुडिंग कर रहे थे। फिर प्रेम मन्नत को सीधा खड़े होते हैं। प्रेम मन्नत का हाथ पकड़कर उसे स्टेज से नीचे ले आता है। सभी लोग अभी ताली बजा रहे थे। मन्नत धीरे से प्रेम को बोलता है, मुझे ये तो पता था कि आप सिंगिंग बहुत अच्छा करते हैं, लेकिन आप डांस भी इतना अच्छा करते हैं ये मुझे नहीं पता था। प्रेम भी धीरे से मन्नत के कान में बहुत ही सेडक्टिव वॉइस में बोलता है, जब सामने इतनी खूबसूरत बीवी हो तो अपने टैलेंट को बाहर निकालना पड़ता है, वरना लोगों को कैसे पता चलेगा कि जिसे वो घूर घूर कर देख रहे हैं वो किसी और की अमानत है। प्रेम मन्नत के बहुत करीब था, जिससे मन्नत को बहुत शर्म आ रही थी। मन्नत नजरें घूमकर अपने आसपास दिखती है तो वहां पर बहुत सारे लोग ऐसे थे जो उन्हें ही देख रहे थे, इसीलिए मन्नत जल्दी से प्रेम से थोड़ा दूर हो जाती है, लेकिन ये बात प्रेम को बिल्कुल अच्छी नहीं लगती। फिर से सारी लाइट बंद हो जाती है और एक स्पॉट लाइट नैना के ऊपर पड़ती है। सभी लोगों का ध्यान नैना की तरफ होता है। नैना भी हैरानी से चारों तरफ देखने लगती है और फिर सभी लोगों का मन बहुत ही एक्साइटमेंट से भर जाता है और सभी लोगों का ध्यान स्टेज पर जाता है। फिर वहां पर एक स्पॉट लाइट पड़ती है और इस बार स्टेज पर विजय खड़ा था। नैना भी विजय को स्टेज पर देखकर खुश हो जाती है।